विद्धार्ती की जीवन में भी दो प्रकार के उत्वरे रखोते हैं 2008 की परिक्षा में अंतिम रूप से चाइनित नहीं होने पर मुझे किसे ने कहा कि तू तो केवी की नोकरी से संतोश कर ले यारेस बनना तेरे बसकी बात नहीं है तो एक दूसरे मित्र ने कहा कि गिर्गों करने कंथडा हिरण कशो घी खाए आख चरे और पून भगे घोड़ा शिवागो जाए कि हिम्मत कर हुमकार भर हिरण कौन सा घी खाता है लेकिन घोड़ों से आगे जाता है एक था उत्प्रेरण और दूसरा था दूश प्रेरण दूश प्रेरण ना स्वेम करे ना दूसरों के दूश प्रेरण का शिकार हो अपने मुकाम अपने उसूल खुद तै करे और हर बार लोगों की अब एक्षाओ पर खरा उतरने की कोशिश ना करे एक बार रात के समय एक दुकानदार बंद करने ही वाला था कि ये कुत्ता उसके पास में आया कुत्ते के मुँ में थेली थी और उसमें कुछ समान की लिस्ट थी दुकानदार में थेले ली उसमें समान डाला बाकी पैसे डाले और सामने रख दी कुट्टे ने थेले मूँ में उठाई और चल दिया दुकानदार से रहा नहीं गया वा आश्चर ये चकीत होकर कुट्टे के पीछे पीछे गया ये जानने के लिए कि इतने समझदार कुट्टे का मालिक कौन है कुट्टा कुछ देर बस स्टॉप पर खड़ा रहा बस आई उसमें चड़ गया कंड़क्टर पास आते ही उसने गर्दन आगे कुछ पैसे और घर का पता था कंड़क्टर ने उसे टिकर दे दी बाकी पैसे बेल्ट में वापस रख दिये जो ही अपना स्टॉप नजदीक आया कुट्टा बस में आगे की तरफ आ गया और पूछ हिला कर इशारा किया बस रुखने पर कुट्टा उतर गया और आगे चल दिया दुकांदार भी उसके पीछे पीछे चला कुट्टे ने अपने पेर से दो तिन बार दरवाजा खट कटाया मालिक बाहर निकल कर आया और उसने लाठी से कुट्टे की पिटाई की आप सूच रहे होंगे कि क्यो मालिक भी सूच रहा था उसने पूछा इसका कारण तो मालिक ने कहा बत्तमीज ने सारी नींड खराब कर दी चापी लेके नहीं जा सकता था घडा कहेंगा मित्रो जीवन की सच्चाई भी यही है लोगों की आप से अपेक्षाओ का कोई अंत नहीं है जरा साब चुके कि आप में बुराईया निगाल देंगे और पिचली सारी एक्छाईयों को भूल जाएंगे इसलिए आप तो बस अपना कर्तम भी कर्म करें आगे बहुत सी कठिनाईया है माजी तेरी कश्टी के तलबदार बहुत है तेरी कश्टी के तलबदार बहुत है इस पार कुछ दो ए जिस शहर में खोली है कि अब जलेपी की तरह इसमें उलज ही गए हैं तो फिर क्यों न चाशनी में डूब कर जिंदगी का मजा लिया जा मेरे कहने का मतलब इतना ही है कि अपनी महनत को सफलता के मुकाम तक पहुचाईए अपना संबल खुद बनिए अपनी तारीफ खुद करिए बुराई करने के लिए तो पूरा जमाना बैठा है जिन लोगों की नजरों में बुरे हैं आप कहते हुने कि मैं नित्रदान कर सकते हैं अपने आजबास के परिदेश में केवल उन्ही तत्व को प्रभिष्ट होने की अनुमती दे जो सकारात्मक हो विछारात्मक हो बोधात्मक हो साही दिशा देने वाले हो अन्यता आपके मस्तिश्क में क्रोध, इर्शा और द्वेश के रासाइनिक दुश्प्रभाव दिखने लगेंगे जो आपकी सोने की ठाली में पीतल की मेक जैसे अशोबनी ये लगी है